WhatsApp के थुरू Digilocker यूज़ करने के लिए और अपने documents डाउनलोड करने के लिए आपको ये number save कर लेना है इसको आप किसी भी name से save कर सकते हैं WhatsApp में ये number आपको इस तरह से दिखाई देगा ये government का official number है इसमें आप verified green tick देख सकते हैं इसमें आपको just type करना है hi आपको reply मिलेगा इसमें आपको choose करना होगा digilocker services आपसे पूछा जाएगा क्या आपका digilocker account है अगर आपका नहीं है तो आप no choose करेंगे और अपना आधार कार्ट number और OTP डालेंगे तो आपका digilocker account create हो जाएगा और अगर पहले से आपका digilocker account है तो इसको आप yes करेंगे आपसे आधार कार्ट number डालने के लिए बोला जाएगा आप यहाँ अपना आधार कार्ट number type करके enter करेंगे आपके आधार कार्ट के साथ जो mobile number link है उस पर एक OTP send के जाएगा OTP आप यहाँ type करके enter करेंगे digilocker में आप login हो चुके हैं और अब आप WhatsApp के थुरू अपने documents को access कर सकते हैं जैसे कि अगर आपको अपना आधार कार्ट देखना है तो आप आधार पर click करेंगे आपके सामने आधार कार्ट की details आ जाएगी कोई और document देखने के लिए आप other documents पर click करेंगे जिन documents को आपने पहले से issue किया हुआ है आपके सामने एक list आजाएगी आपको just उसका number type करना होगा और वो document आपके सामने आजाएगा जैसे कि मैंने पहले से vehicle RC और pen card को issue किया हुआ है तो जैसे कि मुझे अपनी गारी की RC देखनी है तो मैं two type करके enter करूँगा तो इस तरह से मेरे सामने vehicle की RC आजाएगी इस पर click करके मैं इसको save कर सकता हूँ और documents देखने के लिए other documents पर click करेंगे आपके सामने एक list आजाएगी इन documents को issue करके आप download कर सकते हैं जैसे कि pen card, driving license, mark sheet, RC, insurance policy, etc. जैसे कि अगर आपको driving license देखना है तो आप two number type करके enter करेंगे 10 की mark sheet के लिए 6 type करेंगे insurance policy के लिए 7 type करके enter करेंगे आपके सामने companies की एक list आजाएगी जिस company से आपने insurance लिया है उस company का number आप type करेंगे जैसे कि मैंने go digit से लिया है तो मैं 6 number type करके enter करूँगा insurance policy number डाल कर enter करेंगे तो आपके सामने insurance policy आजाएगी उसको आप यहाँ से download कर सकते हैं दिजि लॉगर के साथ साथ ही इसी नंबर पर आप कोविन सर्विसेट भी ले सकते हैं इसके लिए आप कोविन सर्विसेज चूष करेंगे इसमें आप ओप्शन चूष करेंगे जैसे कि अगर आपको वैक्शिनेशन के लिए अपॉइंबंट बुक करनी है यह एंटर करेंगे आपके नंबर पर एक OTP सेंड के जाएगा OTP डाल कर एंटर करेंगे तो आपके सामने COVID vaccination certificate आ जाएगा उसको आप यहां से सेव कर सकते हैं तो इस तरह से डीजी लॉकर और COVID services आप इस नंबर के थुरू WhatsApp पर ही ले सकते हैं